कृपया इस वीडियो से मीडिया व उसके एंकर दूर रहें, क्योंकि उनकी औकात हमारी नजरों में दो कौड़ी की है। युवा बेरोजगार, युवा हताश, युवा परेशान। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सरकारी अध्यापक, रेलवे और एसएससी में बड़ा स्कैम। सबसे पहला पॉइंट बनता है कि सरकार क्या सोचती है। सरकार ने क्या यह सोच कर रखा है कि देश हमारे बाप का है? अरे मेरे भाई, यह देश तुम्हारे बाप का नहीं है। अगर यह सोचते हो जिस गद्दी पर तुम बैठे हो वो हमेशा के लिए क्या आपकी है? नहीं भैया, जनता ने बिठाया है, जिस दिन चाहेगी कॉलर पकड़कर उतार भी देगी। अब वो समय आ चुका है, वो वक्त खत्म हो चुका है। युवा परेशान और आप सोच रहे हो देश खुशहाल। मोदी जी, आपने कहा वोट देना, हर युवा वर्ग ने वोट दिया आपको। मोदी जी, वोट दिया था, क्या इस दिन के लिए दिया था वोट कि युवाओं वाला भारत राष्ट्र जिसमें बेरोजगारी के कारण युवा ही सुसाइड करें? अभी तक किसान सुसाइड कर रहा था मोदी जी, अभी तक व्यापारी सुसाइड कर रहा था, अब तो शर्म करो, बच्चे सुसाइड करने पर आ गए हैं। रेलवे की बात करें, एसएससी की बात करें, टीचर की बात करें, बात करते हो देश नहीं बिकने दूंगा, देश नहीं झुकने दूंगा। अरे तुमने कहा था वोट दो, दिया। तुमने कहा कोरोना काल में जनता पैसे दे, मदद की जनता ने जिससे जो हो पाया। अभी तक कोरोना में तुमने थाली बजवाई, अब रेलवे को प्राइवेट करके युवाओं से क्या ताली बजवाओगे? RAILWAY, SSC, टीचर की वैकेंसी चार साल से उनका अटका पड़ा है, करोड़ों का पैसा जमा करवा लिया। मामला पूछो तो साहब कह देते हैं कोरोना चल रहा है। अरे चुनाव के लिए साहब कोरोना नहीं चल रहा है, चुनाव के रिजल्ट भी चार महीने में आ जाते हैं और पता चल जाता है कि सरकार भी बन गई। बिहार जैसे हालात देखिएगा तो सरकारें बनती हैं, लेकिन बिहार में कभी भी बाढ़ की समस्या नहीं सुधरती। युवाओं के लिए रिजल्ट का चार साल कम दिखता है मोदी जी। टीवी पर बैठे दो कौड़ी के पत्रकार चिल्लाते रहेंगे, पूछता है भारत कि अमिताभ बच्चन ने पोटी की है या नहीं की है। अरे कभी युवाओं से भी पूछ लिया करो कि घर में दो वक्त की रोटी मिल पा रही है या नहीं मिल पा रही है। एक समय अटल बिहारी वाजपेयी का हुआ करता था, सरकारें हुआ करती थीं, तब मीडिया की कीमत हुआ करती थी। आज सरकार की कीमत नहीं है, मीडिया की कीमत नहीं है, पता ही नहीं चलता है कि कौन क्या है। करोड़ों रुपए जमा करवाकर फॉर्म के सरकार धंधा चला रही है, युवा सुसाइड कर रहा है, कोई मतलब नहीं। अब आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूं जो वीडियो को वॉच कर रहे हैं। अब बात आती है कि बेवकूफ है कौन, सरकार ज्यादा है या आप ज्यादा हैं? यहां पर कम की बात नहीं कर रहा हूं, ज्यादा कौन बेवकूफ है?
आंसर होगा, आप ज्यादा बेवकूफ हैं, स्टूडेंट बेवकूफ है। कड़वा है पर सच है। हम हिंदू और मुस्लिम करते हैं, हम बीजेपी और कांग्रेस करते रहते हैं, और सरकार तुम जैसे बेवकूफों का फायदा उठाती रहेगी और उठाती है, उठाती आई है और रहेगी आगे। सरकार की जड़ें उखाड़ सकते हो तुम, क्योंकि तुम में बहुत शक्ति है। पूरे विश्व में युवाओं वाला देश कहा जाता है भारत, लेकिन तुम व्यस्त हो रिया के चक्कर में, अमिताभ के चक्कर में। अमित शाह को कोरोना हो गया, एक आम आदमी की वैल्यू नहीं है। तुम भी तो आम आदमी हो। तुम बाइकाट मीडिया कर, कहते हो कि तुम बाइकाट आज तक कहते हो, हमें बेवकूफों का समझ में नहीं आता है कि जिस चैनल पर जाकर तुम उसी चैनल में कमेंट करते हो कि बाइकाट आज तक। अरे भाई, उसको देख भी रहे हो और उसमें लिख भी रहे हो बाइकॉट। बाइकॉट मीडिया करना है, आज के बाद आपको कोई चैनल नहीं देखना। बाइकॉट गवर्नमेंट करना है, आज के बाद कोई भी गवर्नमेंट की पॉलिसी को अनदेखा करना है। नो वोट, वोट देना नहीं है। जो भी आपके आए सामने कहिएगा जनता सर्वोपरि है। क्या बेरोजगारी के चक्कर में जनता की को चुना था, रोजगार देने को कहा था, तो जो आपसे वोट मांगे उससे कहिए नो इलेक्शन, इलेक्शन में भाग नहीं लेना, प्रतिभाग नहीं करना। मोदी जी, पक्षी दाना तो चुगा, चुग सकता है, लेकिन युवा कहां से अपना पेट भरेगा? दाढ़ी बढ़ाने से, विदेशों की यात्रा करने से, भाइयों और बहनों करने से क्या युवा रोजगार प्राप्त कर पाएगा? और क्या सोच कर रखा है, युवा सहता रहेगा? शर्म करो। एक बात याद रखना मोदी जी, रोजगार अगर ना मिला युवा को तो बाद में यह मत कहना कि युवा गलत रास्ते पर चला गया अपने पेट को पालने के लिए। यह मत कहना, यह मत मीडिया बात उठाए। मंत्री जी से लेकर नेता जो हमसे चुनकर जाते हैं, हमारे बीच से चुनकर जाते हैं, मौज कर रहे हैं एसी में बैठकर पार्लियामेंट में। कभी रियलाइज करके देखिएगा एक बच्चे के जीवन को, कभी रियलाइज करके देखिएगा छोटे से कमरे में एक युवा पंद्रह सौ रुपए घर से मिलते हैं, किस तरह पूरा महीना गुजारता है उन पंद्रह सौ रुपए में। किराया प्लस खाना प्लस किताबें प्लस उसका जीवन भी उसी में चलता है। कभी रियलाइज करके देखिएगा कि एक जोड़ी कपड़े में कैसे जीवन बिताया जाता है। युवाओं से गुजारिश है, साथ ही एजुकेशन चैनल वालों से गुजारिश है, यूथ से गुजारिश है कि एक वीडियो जरूर बनाएं और वीडियो को ट्रेंड कराएं ट्विटर पर। सुनिए सरकार, आप युवा को बहुत गुमराह कर चुके हैं। केवल नोटिफिकेशन देते हैं, नोटिफिकेशन जारी करके फॉर्म डलवाते हैं, पैसे वसूलते हैं। नौकरी के नाम पर आप कोर्स कराते हैं, बीए, बीएससी, बीएड, बीटीसी कराते हैं।
लेकिन नौकरी उसका क्या? आपने कहा वैकेंसी कम निकालेंगे, हमने कहा कोई दिक्कत नहीं साहब, निकालो तो हम मेहनत कर लेंगे, एफर्ट दिखाएंगे, हम उतनी ही वैकेंसी में हम अपना एफर्ट दिखाएंगे। लेकिन जनाब जितनी निकाली है उतनी पूरी तो करिए जनाब। बेवकूफ समझ रखा है क्या? अब आप नहीं हम करेंगे मन की बात, फैसला हम करेंगे। बात चाहे UP में उनहत्तर हजार वैकेंसीज की हो, खिचड़ी पका के रख दी है। इंतजार करते करते आदमी बूढ़ा हो चुका है। अरे वो अपनी लाइफ को भी तो जिएगा। हर बहन, हर भाई, हर गृहिणी चाहता है कि यहां पर हमारा परिवार खुशहाल रहे। उसके माता पिता बूढ़े होकर चले जाते हैं और वो खुद बूढ़ा हो जाता है। यह बात SSC या RAILWAY की हो, रिजल्ट की हो, परीक्षा में पारदर्शिता है ही नहीं। सब बेवकूफ जैसा सिस्टम समझ के रखा है, हम लोग बेवकूफ समझ रखा है, जैसा चलाओगे वैसा चल देंगे हम, ऐसा ही समझ के रखा है। विकाऊ बिकाऊ मीडिया की बात कर लेते हैं तो डिबेट में व्यस्त हैं, और डिबेट में ऐसे लोगों को बुलाया जाता है जिसकी औकात दो कौड़ी की है, चाहे संबित पात्रा हो या सुरजेवाला हो। कभी शिक्षाविद को बुलाकर डिबेट करवाई है, कभी शिक्षाविद को बुलाकर आमने सामने डिबेट करवाई है कि एजुकेशन का स्तर कहां पर जा रहा है। कभी अर्थशास्त्री को लेकर डिबेट करवाई है कि रुपया डॉलर कहां जा रहा है। लेकिन जब आप पूछो तो साहब कहते हैं कोरोना चल रहा है। जब आप पूछो तो साहब यहां पर एक सीईटी निकाल देंगे, एक नोटिफिकेशन निकाल देंगे, लेकिन उस पर कोई बहस नहीं करवाएगा। युवा सुन लो इस बार, सुन लो इस बार, युवाओं से, छात्रों से रिक्वेस्ट है, अब की बार वोट नहीं, इससे अच्छा तो अंग्रेजों का गुलामी सही थी। समझ रहे ना, इससे अच्छी तो अंग्रेजों की गुलामी सही थी। आज तो सरकार के बारे में अगर बोलो, कहो तो तुम्हें कहो जिंदा दफन कर दें। हो क्या रहा है ये सरकार? युवाओं की कोई बात नहीं, मीडिया में बस व्यस्त है। अमित शाह को कोरोना हुआ, अमिताभ बच्चन को कोरोना हुआ, क्या खाया, किसने क्या खाया, ये सब चल रहा है। लेकिन हमारा क्या? हम भी तो एक आदमी है, हमें भी तो कोरोना हो सकता है, लेकिन हमें कौन जानता है? बात तो बस इतनी है ना, हमें जानता कौन है, लेकिन तुम्हें जो जानता है वो तुम्हार, तुम्हारी पहचान जो है ना, उसके पीछे बड़ा हाथ तो हमारा ही है ना। हम ही ने तो तुमको दी है पहचान, जो आज तुम एक गद्दी पर बैठे हो। तो यूथ से मेरा रिक्वेस्ट रहेगा, ट्रेंड कराना है, वायरल करना है। तुम विनोद जैसी वीडियोस को वायरल करते हो, लेकिन ऐसी वीडियोस को कभी वायरल नहीं करोगे, क्योंकि इसी भविष्य में अंधकार में जीते हो।
तुम ऐसी वीडियोस को, रिया जैसी वीडियोस को वायरल करते हो। अरे वो काम सीबीआई कर रही, करने दो अपना, लेकिन तुमको आज से बाइकॉट मीडिया करनी है। एक भी चैनल नहीं देखना, ना घर पे चलना चाहिए चैनल, क्योंकि उनकी वजह से टीआरपी, आपकी वजह से टीआरपी उनकी होती है। वरना उनके देखेगा अगर नहीं, आप अगर देखोगे ही नहीं तो भाई टीआरपी कहां से आएगी? सभी को बाइकॉट करना है, केवल अपने बारे में सोचना है। बहुत हुआ, सबके बारे में सोच लिया, अब हम करेंगे अपनी मन की बात। UP की व्यवस्था इतनी खराब हो चुकी है कि बच्चा चाहता है कि हमारी शादी कब होगी, हमारा परिवार कब खुशहाल होगा। उनहत्तर हजार वैकेंसी कहां पर है पता ही नहीं चल रहा। SSC RAILWAY में एनटीपीसी की बच्चे दस दस हजार बीस बीस हजार कोचिंग करके बैठ भी चुके हैं, और फिर वो आ गया है वक्त की दस हजार फिर फीस दें, बीस हजार फिर फेंकें, समझ में नहीं आता है। लेकिन अभी सर जनाब का टेंडर ही नहीं हुआ, जनाब टेंडर में व्यस्त हैं। अरे करोड़ों रुपए आपने लिया है, दो या ढाई करोड़ फॉर्म पड़ा है, और करोड़ों के हिसाब से हर बच्चे से कहा गया कि पांच सौ छह सौ रुपए जमा करवाओ। पता है आपको क्या अमाउंट होगा अगर टोटल किया जाए? तुम्हारी पीढ़ियां भी नहीं जोड़ पाएंगी भैया, समझ रहे हो ना? तो इसलिए बेवकूफ मत बनो, आपसे गुजारिश रहेगी। बहुत समझदार हैं आप, ब्रिलियंट हैं, यूनिक हैं, ग्रेट हैं, बहुत बुद्धि में तेज हैं, लेकिन जो चीज देखने वाली है उसको देखो, ट्रेंड करवाओ, कुछ नहीं होगा। जय हिंद, वंदे मातरम। फिर मिलेंगे थोड़ी ही देर में नेक्स्ट वीडियो में। आदाब, सत श्री अकाल। जो करना है करो इस वीडियो के साथ, कहां वायरल करते हो कहां नहीं, वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा।